तो marvel update के एपिसोड नंबर सिक्स थ्री में आप सभी का स्वागत है। और फाइनली दोस्तों Thor 5 के बारे में कुछ अपडेट निकल के आई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके अलावा दोस्तों बात करिए Venom 3 के बारे में और नोवा के भी बारे में बात करें, जिसकी भी बहुत टाइम बाद अपडेट निकल के आई है। तो दोस्तों आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली तो इस वीडियो को लाइक कर दे। अगर आप चैनल के ऊपर नए आए हो तो चैनल को करें सब्सक्राइब, ताकि आपको छोटी बड़ी जानकारी चैनल के ऊपर मिलती रहे। तो अब बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए चलो दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं Thor 5 update के बारे में, क्योंकि मुझे पता है कि बहुत से लोग Thor 5 की अपडेट सुनने ही आए हैं। तो Thor 5 के बारे में काफी सारी अपडेटें हैं। तो सबसे पहले दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि हमें Thor 5 Avenger Kang dynasty के बाद देखने को मिलेगी या फिर Avengers सीक्रेट वॉर के देखने के बाद मिलेगी। और इसके अलावा दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि हमें Thor 5 का मेन विलन ज़्यूस देखने को मिल सकता है। और Thor 5 के अंदर जो हरक्यूलिस का कैरेक्टर होने वाला है वो सिमिलर होने वाला है एडम वॉरलॉक की तरह, यानी ये पहले विलन होने वाला है, बाद में ये एंड में आके हीरो बन जाएगा। और कॉमिक्स के अंदर तो हरक्यूलिस अवेंजर टीम का एक मेंबर भी रह चुका है। तो जैसे ही Thor 5 के बारे में कुछ और अपडेट निकल के आई तो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। और इसके अलावा दोस्तों बात करें Venom 3 के बारे में, तो दोस्तों Venom 3 से भी काफी इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आई है। जैसे कि Venom 3 की शूटिंग कंप्लीट होने वाली है और Venom 3 की इंपॉर्टेंट चीजें शूट की जा रही है अभी। तो हाँ दोस्तों Venom 3 के आने वाली कुछ दिनों के अंदर शूटिंग कंप्लीट हो जाएगी। और दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि Venom 3 के बाद वेनम marvel यूनिवर्स के अंदर आ जाएगा। ये दोस्तों अपडेट निकल के आई है, देखना ये होगा कि मूवी के अंदर ऐसा होता है या नहीं। इसके अलावा दोस्तों बात करें हमारी अगली अपडेट के बारे में, तो नोवा के बारे में कुछ अपडेट निकल के आई है। तो दोस्तों marvel स्टूडियो दोबारा से प्लानिंग कर रहा है नोवा के बारे में, और दोस्तों ऐसा बताया जा रहा है कि एक सीरीज होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों बात करें हमारी अगली अपडेट के बारे में, जो कि लीडर के बारे में है। तो दोस्तों लीडर के बारे में ये अपडेट निकल के आ रही है कॉमिक्स एक्यूरेट होने वाला है, यानी एक हल्क की तरह तो होगा लेकिन इसका दिमाग काफी बड़ा होगा। और अगर दोस्तों आप लीडर को नहीं जानते तो मैं आपको यहाँ पे छोटी सी बात बता दूं, हल्क का ये पावरफुल विलनों में से एक है। इसके अलावा दोस्तों बात करें हफ्ते की फाइनल अपडेट के बारे में, जो कि स्पाइडरमैन 4 के बारे में है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको इससे पहले वाली वीडियो के अंदर कई बार बताया कि स्पाइडरमैन 4 के बारे में सोनी और marvel के अंदर जिस बहस चल रही है, यानी दोस्तों एक रूमर्स निकल के आ रहा है कि सोनी चाहता है कि ये मल्टीवर्स स्टोरी होना चाहिए स्पाइडरमैन 4 के लिए, लेकिन वही केविन फीगी चाहता है कि स्टोरी लेवल स्टोरी होना चाहिए। तो ऐसे में देखना ये होगा कि कौन सा आइडिया पिक होता है स्पाइडरमैन 4 मूवी के लिए। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि छोटी बड़ी जानकारी चैनल के ऊपर मिलती रहे।